बात जब autismawareness की की जाती है तो दो तीन बातों पे ध्यान देना चाहिए। सबसे पहली बात ये कि सारा केस autism नहीं होता है। हमने अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के आधार पे बहुत बार इस पे चर्चा की है कि 100 केस जो autism के नाम पे आते हैं उसमें से 70 केसेस जो होते हैं, 70 जो केस होते हैं वो autism नहीं होते। 30 केसेस में autism होता है, उसमें भी अलग-अलग ग्रेड जो बोलते हैं हम लोग, ग्रेडिंग देते हैं या फिर उसका कैटेगरी करते हैं कि ये माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है, इस तरह की बात जो करते हैं, ग्रेड 1, ग्रेड 2, ग्रेड 3 की जो बात करते हैं, तो ये होता है। वर्चुअल टाइप autism होता है, बॉर्डर लाइन autism होता है। सबसे ज़्यादा उसमें माइल्ड केस मिलते हैं और अगर 30% की बात करें तो उसमें सबसे ज़्यादा माइल्ड वाला केस मिलेगा। मॉडरेट और सीवियर केसेस मिलते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं मिलते हैं, लेकिन वो कॉमनली देखे नहीं जाते। वो बड़े-बड़े सेंटर्स में, वो जो स्पेशल स्कूल्स और वो उसके रिहैब के सेंटर्स, बड़े-बड़े जो सेंटर्स होते हैं गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन, जनरली उन सब जगहों में वो मिलते हैं और वो लोग उसी तरह से ट्रीटमेंट भी करते हैं कि वो कभी ठीक भी नहीं होते हैं। तो इसीलिए सारा केस autism नहीं होता, सबसे पहली बात। दूसरी बात ये कि जो आपने सुना है कि ये curable नहीं है, तो ये curable होता है। सबसे पहले ये तो पता चले कि उसमें सिम्टम्स क्या हैं, तो सिम्टम्स के हिसाब से सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट होता है। क्यों आप लोग फेर में रहते हैं कि हमको डिजीज का नाम मिले और ग्रेड मिले? ये कोई मार्कशीट थोड़ी है कि आपको वो चाहिए कि डिजीज क्या है और उसका ग्रेड क्या है। और आज वो मिल गया, अगर प्रैक्टिकल अप्रोच पे बात करें कि अगर वो आपको मिल गया तो आप क्या कर लेंगे, हवन करके ठीक कर लेंगे कि उसको दुआ मांग के ठीक कर लेंगे कि उसको कहीं मन्नत मांग के ठीक कर लेंगे? उन सब चीज़ों से नहीं होना है, बिल्कुल नहीं होना। तो इन सब चीज़ों से ठीक नहीं होना तो ठीक कैसे होना है? ठीक ऐसे होना है कि वो सिम्टम्स क्या-क्या हैं उस बच्चे में, उसका सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट करने से। क्योंकि autism हो या एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स हो, उनका एग्जैक्ट मैनेजमेंट, एग्जैक्ट पहले कारण नहीं पता तो एग्जैक्ट मैनेजमेंट भी नहीं होता है। तो अब क्या है कि जानना होता है कि बेसिकली क्या क्या एक्सपेक्टेड कंडीशंस हैं, क्या क्या चीज़ों से हो सकता है, उसके बारे में हिस्ट्री ली जाती है, ये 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 चीज़ें हो सकती हैं इसका कारण। तो जब उस तरह से ये है तो जो अभी सिम्टम्स आ रहे हैं, सिम्टम्स का सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट करना पड़ता है। लक्षणानुसार इलाज करेंगे वो ठीक होगा। तीसरी सबसे ज़रूरी बात इसमें जान लेनी ये है कि पेरेंट्स का कंफर्मेशन बायस्ड होना सबसे ज़्यादा नुकसान कर रहा।
कंफर्मेशन बायस्ड ऐसे कि कंफर्मेशन बायस का मतलब मैंने बहुत वीडियो में समझाया है, फिर भी इसमें भी बता देते हैं। पुष्टि पूर्वाग्रह होना, हर तरफ हम autism सुन रहे हैं, इसलिए क्या हो रहा है कि हमारे दिमाग में autism चल रहा है, और जैसे ही autism या फिर बच्चा में हमारा खाना नहीं खाता, या फिर बच्चा बोलता नहीं, तो बढ़िया से चल नहीं रहा, रिस्पॉन्ड नहीं करता, जैसे ये सब चीज़ें सर्च करने जाते हैं बच्चे के बारे में, autism सबसे पहले आ जाता है। अब वैसे ही उसी माहौल में हम घुसते चले जाते हैं और हमको लगता है कि मेरे बच्चे को भी autism है। उसका एक क्राइटेरिया होता है, एक स्केल की बात करें, एक पैमाना होता है, उसकी बात करें उसको कैसे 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 नाप तौल करना है, वो उसके एक्सपर्ट्स बता पाएंगे, यूट्यूबर नहीं बता पाएंगे कि क्या क्या आपको जानना चाहिए, और यूट्यूब देख के आप नहीं समझ पाएंगे कि बच्चे को autism है कि नहीं है। इन तीन चीज़ों पे ध्यान देना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इन तीन चीज़ों पे आप ध्यान दे रहे हैं, और जो तीसरा हमने बताया कि कंफर्मेशन बायस्ड पेरेंट्स हो रहे हैं, कि मतलब उनको लग रहा है कि बच्चे को autism है, उस दिन से वो स्ट्रेस लेना शुरू कर दे रहे हैं। उसके बाद से अब क्या है कि वो बच्चे से ज़्यादा खुद बीमार पेरेंट्स होते हैं। और मैंने अभी आप लोगों को बताएं, यकीन आप नहीं करेंगे, सौ केस आप उठा के ले, पचास केस में आपको पेरेंट्स में से एक को प्रॉब्लम मिलेगी। आपको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो सकती है, मतलब कि ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम, ओवर स्ट्रेस की प्रॉब्लम, एंजाइटी की प्रॉब्लम, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, ये पेरेंट्स में ही मिलता है। हिस्ट्री क्यों लिया जाता है पेरेंट्स का, कि पेरेंट्स में ऐसा कुछ नहीं है ना, तो बहुत सारे लोगों में सुनने को मिलता है किसी के पापा भी, जैसे एक बच्चा हमारे पास आया था, एक महीने रहा है वो, यही उन लोग पटना साइड से, कहीं बख्तियारपुर साइड से वो लोग आते थे, तो उनमें जैसे उस बच्चे में ये है, उसके ये में कि ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर का साइन पता चला कि उसके पापा में भी ऐसा है कि पेशेंस कमी है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर का ये है। तो ये ऐसे पेरेंट्स में होता है, इसीलिए हिस्ट्री लिया जाता है कि उधर से भी कुछ आ रहा है क्या। कुछ लोगों को बच्चे को जानने के बाद, यूट्यूब से देखने के बाद उनको समझ में आता है, फिर उसके बाद उनको प्रॉब्लम शुरू हो जाती है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की। मतलब एक ही बात को दस बार, नहीं है ना, है ना, नहीं है ना, है ना, है ना, नहीं है ना, ऐसे ही करके ठीक होगा, कभी लगेगा ठीक होगा, कभी लगेगा नहीं ठीक होगा, कभी खुश हो जा रहे हैं, कभी उदास हो जा रहे हैं, मतलब मूड स्विंग की प्रॉब्लम आपको भी हो गई। तो कंफर्मेशन बायस्ड नहीं होना है, अपने आप को नुकसान नहीं होने देना है। नहीं तो जब आप बीमार हो जाएंगे तो बच्चे को आप ठीक नहीं करेंगे, बच्चा भी बीमार, आप भी बीमार, ऐसे ही बीमारी चलते ही रहेगी, प्रॉब्लम हमेशा की हमेशा रह जाएगी। तो ये अब इसी पे आज हम बात करेंगे कि देखिए autism के कंडीशन में या इससे एसोसिएटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उन कंडीशंस में फिजिकल हेल्थ में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। फिजिकल माइलस्टोन्स जनरली ही कि, किसी किसी बच्चे में डिले होते हैं, जिनको ग्लोबल डेवलपमेंटल डिले बोल दिया जाता है। तो ग्लोबल डेवलपमेंटल डिले नहीं है, मान लिया कि autism है या एसोसिएटेड उससे कुछ प्रॉब्लम, मतलब न्यूरोलॉजिकल जो माइलस्टोन्स हैं वो डिले हैं। तो अगर इस पर बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है मेंटल हेल्थ पे बात करने की, साइकोलॉजिकल हेल्थ पे बात करने की।
और वो किसके हेल्थ के लिए? वो पेरेंट्स के हेल्थ के लिए। और हम किसके लिए काम करते हैं? ज़्यादातर पेरेंट्स के ही इलाज पे काम करते हैं। इलाज कहने का मतलब कि उनको साइकोलॉजिकली उनको प्रिपेयर करना, साइकोलॉजिकल काउंसलिंग देना, उनको प्रॉपर मोटिवेट करते रहना कि सही अप्रोच क्या है, पॉजिटिव अप्रोच क्या है, उस डायरेक्शन में आप आगे बढ़िए, इधर उधर नहीं बढ़िए। इस पे हम हमेशा बात करते हैं। आज ही तीन चार लोगों का सेशन हमने लिया, उसमें एक तो हैं वो डेंटिस्ट हैं, हरियाणा से हैं, नाम उनका नहीं लेंगे हम। उनकी बात से ये लगा कि बच्चे को प्रॉब्लम कम है, उनको प्रॉब्लम ज़्यादा है। ये उनको मैंने बोला भी कि प्रॉब्लम आपको ज़्यादा है, क्योंकि हम क्लियरली बात बताते हैं, लोगों को क्लियरली समझाते हैं, आपको समझना चाहिए, पॉजिटिव वे में आपको आगे बढ़ना चाहिए। तो मैंने उनको बोला कि आपको मूड स्विंग और ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की प्रॉब्लम आपको खुद की है। ये कोई ये ये साइकोलॉजिकल एक प्रॉब्लम है, बस इस पर थोड़ा सा ध्यान दिया जाए, अपने आप को कंट्रोल किया जा सकता है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। अब वो साइकोलॉजिकल काउंसलिंग पॉजिटिव थिंकिंग वगैरह से डेवलप करेगी। तो उनको मैंने समझाया, उनको ये लगता है कि बच्चे को उनके बहुत प्रॉब्लम है, उन्होंने बहुत बहुत तरह की बातें कही कि एक समय को लगता था कि बच्चा पागल है या फिर ऐसा कुछ है। तो मैंने समझाया उनको, बता पता नहीं अपने बच्चे के बारे में आप लोग कैसे ऐसा सोच लेते हैं, लेकिन हो सकता है सिचुएशन उस तरह की रही हो, आप पैनिक हो गए हो, सोच लिया, कोई बात नहीं। अब समझ में आ जाना चाहिए ना, जब हमसे मिल लिए, हमारा वीडियो आपने देख लिया, उसके बाद भी अगर कोई तो डाउट है तो फिर आपका कोई सोल्यूशन नहीं है। हम तो कहते हैं कि दुनिया में कहीं सोल्यूशन नहीं मिलता है, हमारे पास आ जाइए, सोल्यूशन हो जाएगा। तो ये बात भले छोटी सी बात लगती है, लेकिन इसके पीछे कुछ तो बात होगी कि हम कहते हैं। तो इस एक बार देखना चाहिए, एक बार ज़रूर ये करना चाहिए, इधर उधर भटकने से अच्छा है कि सही जगह पे जाएं। और मेंटल हेल्थ की बात करते हैं हम, साइकोलॉजिकल हेल्थ की बात करते हैं, तो उन्होंने एक ही सेशन में, आधे घंटे के सेशन में कम से कम 10 से 15 बार पूछा कि मतलब ये ठीक हो जाएगा, मतलब इसको ये प्रॉब्लम नहीं है, मतलब उसको वो प्रॉब्लम नहीं है, मतलब उसको वो प्रॉब्लम नहीं है। कोई जनरल आदमी होगा तो इरिटेट होके गुस्सा के वो, वो आदमी को छोड़ देगा या फिर भाग जाएगा वहाँ से, कि जाएगा तुमसे बात नहीं करनी है। लेकिन हम समझ सकते हैं कि आप किस फेज से गुजर रहे हैं, उस चीज़ को हम फील कर सकते हैं। सामने बहुत सारे लोग हमारे बैठ के रो रो देते हैं बच्चे को लेके, जब उस सिचुएशन में हम होते हैं तो फील होता है कि कैसा फील हो रहा होगा उनको, ये समझ में आता है। अगर ये और दूसरे के दुख को देख के आप अगर दुखी होते हैं तो आप में इंसानियत है, ये बात बोली जाती है। तो इसलिए हमने समझा, उनको बातें समझाई कि बच्चे से ज़्यादा प्रॉब्लम आपको है, पहले आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए तभी बच्चे पे कंसंट्रेट कीजिएगा। नहीं तो क्या है कि आपकी खुद ही की प्रॉब्लम है और आप बच्चे को ठीक नहीं कर पाइएगा, तो दोनों लोग प्रॉब्लम झेलते रहिएगा। इसी तरह की प्रॉब्लम्स बहुत सारे लोगों के साथ आ रही है। एक मैडम है, वो दिल्ली से, 12-13 साल का उनका बच्चा है शायद, वो जुड़ी हुई थी। आज के सेशन में उनका री असेसमेंट का सेशन था। बच्चे को पहले कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी गांव में जब तक था। उसके बाद दिल्ली में उसके पापा की तबीयत ख़राब हुई, उन लोग गांव से शिफ्ट हो गए वहाँ। वहाँ एक होता है कि जैसे बंद हो जाना अपने ही परिवार में, अपने ही घर में, two B H K three B H K flat में बंद हो जाना, socialinteraction नहीं हो पाना बच्चे का, धीरे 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 रेग्रेशन आई, उसमें रेग्रेसिव autism डेवलप किया। अब उस बच्चे की प्रॉब्लम ये है कि उसको स्पेशल स्कूल इन लोग भेज रहे हैं, जबकि बच्चा बात कर रहा है, चीज़ों को समझ रहा है, इकोलेलिया उसमें है। इकोलेलिया इसलिए है कि पेरेंट्स को जब देखते हैं कि रेग्रेशन आ रहा है, उनको समझ आता नहीं है, उनको लगता है कि बोल नहीं रहा, जानबूझ के नहीं बोल रहा है, अब ज़बरदस्ती उसको बुलवाना शुरू करते हैं। तो ज़बरदस्ती बुलवाते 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 वो इमिटेशन का नेचर बच्चे में डेवलप कर जाता है, इकोलेलिया डेवलप कर जाता है। अब वो क्या करेगा कि जो बात आप बोलेंगे वो रिपीट करेगा। उस बच्चे में भी वही हुआ है। इसके अलावा क्या प्रॉब्लम है कि उसकी मदर उसको कहाँ भेज रही है? स्पेशल स्कूल में। स्पेशल स्कूल में कोई नियम कानून नहीं होता है, कहीं का स्पेशल स्कूल में कोई भी नियम कानून नहीं होता है, अपने यहाँ खासकर। बाहर विदेशों की बात नहीं करेंगे, फॉरेन कंट्रीज़ की बात नहीं करेंगे, हमारे यहाँ के स्पेशल स्कूल्स में कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। तो क्या है कि बस बच्चे एक दूसरे को नोटिस करके कुछ अपना भूल नहीं रहे हैं, दूसरे का वो कॉपी कर रहे हैं, मतलब प्रॉब्लम उनमें और बढ़ रही है, उस बच्चे में भी प्रॉब्लम और बढ़ी है। अब एक प्रॉब्लम ये भी है कि उनको जनरल स्कूल वाले ले नहीं रहे हैं, प्राइवेट स्कूल वाले तो ऐसे भी नहीं लेते हैं, गवर्नमेंट स्कूल वाले भी वहाँ के टीचर्स बोल रहे हैं कि नहीं इस बच्चे को कौन संभालेगा, इसको प्रॉब्लम ज़्यादा है। तो अब वो मदर क्या करें, कहाँ जाएं? तो उनको हमने समझाया कि अभी अपने पास रखें, जितना समय दे सकती हैं दें, पार्क में, मॉल में, मार्केट में, सब जगह बच्चों को लेके जाएं, बच्चे को लेके जाएं। वहाँ जाएगा तो कायदा कानून सीखेगा, मॉल में कैसे सामान को उठाते हैं, उसके बाद कैसे एक प्रॉपर लाइन में लग के पेमेंट करते हैं, तो एक सिस्टम मिलेगा, बाहर में बना बनाया एक एक इकोसिस्टम मिलेगा, उसमें वो भी धीरे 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 ढलता जाएगा। क्योंकि आपके घर पे तो सुविधा है नहीं ना, कहाँ से उतना भीड़ लेके आएंगे, कहाँ से उतने लोगों के साथ इंटरेक्ट करने के लिए करेंगे। तो एक रूल रेगुलेशन कैसे होता है कि स्कूल में असेंबली में प्रेजेंट रहना मस्ट होता है, नहीं तो उसके लिए पनिश किया जाता है। हम लोग तो फिर भी मिशनरी स्कूल है, गांव से पढ़े हैं, गांव में ही मिशनरी स्कूल है, तो गांव की बात है, तो गांव में अगर थोड़ा बहुत ये होता है तो चलता भी है। तो हम लोग क्या करते थे, कभी कभार असेंबली मिस करते थे, कभी कभार क्या ज़्यादातर असेंबली मिस कर जाते थे। तो उसकी वजह से क्या होता था ना कि एक हमारी प्रिंसिपल जो थी वो सिस्टर फ्रीदा रिचर्ड नाम उनका करके, तो वो क्या करती थी ना कि हमेशा वो एक तो उनकी हाइट छोटी सी थी, और उस पर उन लोग जो अपना पहनते हैं, नन लोग जो वो गाउन पहनती हैं, उस तरह का उनका पहनती थी। तो वो छोटी सी थी, छोटी सी लगती थी, उनको कोई सीरियसली नहीं लेता था। वो एक बात हमेशा बोलती थी कि तुम लोग आज जो ये पंद्रह मिनट बीस मिनट लेट करते हो और बाद में लगता है कि तुम लोग सुधार दोगे इसको, तो ये चीज़ तुम्हारा नहीं सुधरने वाला है, बहुत मुश्किल होने वाली है अभी से अगर आदत नहीं डाले तो। हम लोग को लगता था कि ये छोटी सी ये ही क्या बताएगी, हम लोग लिटरली मतलब यही थिंकिंग थी हमारी। उसके बाद जब स्कूल ख़त्म हो गया, हमेशा का लेट लतीफ़ी वाला आदत, जब कॉलेज में गए तो क्या है कि जब भी क्लास हो, मान लीजिए कि दस बजे का क्लास है, सवा दस में पहुंचेंगे, नौ बजे का क्लास है सवा नौ में पहुंचेंगे, आठ बजे अगर क्लास कभी हो जाए सवा आठ में पहुंचेंगे, मतलब पंद्रह मिनट लेट होके ही चलता था। तो आदत हमारी ये थी कि जब उधर स्कूल की घंटी बजेगी तो सुनाई देता था, घर के थोड़ा दूर पे ही था स्कूल तो सुनाई देता था। तो जब स्कूल की घंटी बजती थी तब तो हम लोग यहाँ से निकलते थे घर से। तो क्या है ना कि रूल रेगुलेशन हमने माना नहीं, और गांव में उतने रूल रेगुलेशन के पक्के लोग होते भी नहीं है, वो बोलते हैं हाँ टाइमली जाना चाहिए, बस एक बार बोल दिया बोल दिया, उसके बाद वो अपने पे ये है। हम लोग स्कूल से निकल, घर से निकल भी गए, रास्ते में जाके गोली खेल रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं। तो ये चीज़ें क्या होती हैं ना कि बचपन से ही बच्चों को आदत डालनी होती है रूल रेगुलेशंस जो ज़रूरी है उसके लिए। अब नहीं हो गया, डिले हो गया तो हो गया, बाद में हम लोग को परेशानी हुई, बाद में हमने टाइम अपना सुधारा। उसी तरह कह रहे हैं कि एक रूल रेगुलेशंस बनाने का ये है कि घर में जब वैसी व्यवस्था नहीं है तो बाहर में एक रूल रेगुलेशन में डालें। जैसे बाहर में मॉल में आप जाते हैं या फिर सिनेमा हॉल के लिए आप जाते हैं या फिर रेलवे के लाइन में आप जब जाते हैं तो एक प्रॉपर मैनर में एक, एक ऑर्डर में लाइन लग के टिकट लेना होता है किसी भी चीज़ में। वोटिंग के लिए जब आप जाते हैं तो एक प्रॉपर लाइन में लगते हैं ना, वैसे ही मॉल वगैरह में भी बच्चे को एक लाइन में खड़ा किया जाए। बिलिंग के लिए आप न जाके आप बच्चे को आगे खड़े करें और आप उसके पीछे में आप रहें। जैसे जैसे लाइन बढ़ते जाएगी बच्चा भी धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। अब वहाँ पे आप देखेंगे, जो जो लोग हमसे सवाल पूछते हैं ना कि बच्चे को सोशल कैसे करें, ये वीडियो ध्यान से देखें आप, आपको समझ में आएगा कि वहाँ पे क्या है ना कि एक प्रॉपर लाइन है, इस बच्चे को लाइन में खड़े की आदत, होने की आदत नहीं है मान लिया, तो आप वहाँ पे समझा सकते हैं कि देखो ये अगर ये करोगे तो ये अंकल डांटेंगे या फिर भैया डांटेंगे या फिर ये लोग ये करेंगे, पनिश करेंगे, इसलिए एक लाइन में खड़े हो जाए जैसे ये लोग खड़े, वो एक दूसरे को देख के कंपेयर करके वो बच्चा भी लाइन में खड़ा हो जाएगा। उसके बाद जैसे बिलिंग काउंटर पे गया तो वहाँ पे बिलिंग भले आप करवाइए, पैसा उसके हाथ से दिलवाइए, कार्ड उसके हाथ से दिलवाइए, ये सब चीज़ें करेंगे बच्चे के साथ तो उसको मज़ा आएगा, उसको इंटरेस्ट आएगा, तो हमेशा वो चीज़ें वो उस तरह की करना चाहेगा। मार्केट में आप लेके जाते हैं बच्चे को तो उससे मार्केटिंग करवाएं, सब्जी खरीदवाएं, सारी चीज़ें करवाएं।
तो ये सब चीज़ें करवाएं। उसके बाद पेमेंट खुद से दिलवाएं, उससे आप पैसा दें, बोले कि दे, उसको दे दो, कितने का हुआ वो ये करे, थोड़ा हिसाब किताब उसको समझाएं, थोड़ा बहुत ही समझाएं, लेकिन समझाएं ज़रूर। सब्जी वगैरह है उसको पिक करने के लिए बोलें कि तुम उठा उठा कर रखो। ये सब चीज़ों से उसका एक्सपोजर बढ़ेगा समाज के प्रति, चीज़ों के प्रति, तो उससे भी बच्चा काफ़ी हद तक सोशली इंटरेक्ट करेगा। तो इनको मैंने समझाया। उसके बाद उस बच्चे में पता नहीं स्पेशल एजुकेशन का ये चल रहा है, और क्या है कि एक तो ऑलरेडी इकोलेलिया डेवलप किया है, फिर भी जहाँ स्पेशल एजुकेशन का क्लास चलता है वहाँ पे उसको फ्लैश कार्ड ले लेके चीज़ें रटाई जाती हैं, तो इकोलेलिया और भी डेवलप करेगा। जहाँ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन की ज़रूरत है वहाँ आप बार बार रटाने पे ध्यान दे रहे हैं, तो इकोलेलिया तो और बढ़ेगा ना, तो प्रॉब्लम फिर होएगी। एक मैडम और हैं, किसी न्यूरोपेडिट्रिशियन के पास गई थी, बहुत बड़ी कोई डॉक्टर हैं, पता नहीं नाम हमको याद नहीं आ रहा, इन्होंने बताया। ये उनको ले जाके दिखाई है, उन्होंने क्या बोला है कि इसमें बिहेवियरल इशू है, बच्चे को बिहेवियर थेरेपी की ज़रूरत है। उन्होंने अपने यहाँ सेशन भी लगवा दिया, और बिहेवियर थेरेपी में मतलब A B A, applied behaviour analysis बोलते हैं। अप्लाइड टर्म जहाँ यूज होता है ना, अगर अप्लाइड एनाटमी की बात हो रही है तो मतलब एनाटॉमिकल पोजीशन में कहीं कोई प्रॉब्लम, एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर जो है उसमें कहीं कोई problem, applied anatomy. Applied behaviour की बात हो रही है मतलब बिहेवियरल डिसऑर्डर है, बिहेवियर जो नॉर्मल होता है और एक अप्लाइड बिहेवियर मतलब बिहेवियरल में कोई प्रॉब्लम है, बिहेवियर में कोई प्रॉब्लम है, उसको अप्लाइड बिहेवियर बोलते हैं। Applied behaviour analysis A B A होता है, और उसको एनालाइज करके और तब उसको psychotherapy, group therapy, psychological counselling, उसके बाद से रिवार्ड वगैरह ये करके, मतलब कि मोटिवेट करके बच्चे को थोड़ा बहुत उसको अपने आप से साइकोलॉजिकली एंगेज करके बच्चे को चीज़ें मनवानी होती हैं, उसके बिहेवियरल टेंट्रम्स को कंट्रोल करना होता है। ये होता है ए बी ए। और ए बी ए के नाम पर उस बच्चे में क्या चल रहा है, एक महीना ही हुआ लेकिन उस बच्चे में चल रहा है स्पेशल एजुकेशन, मतलब उसको पढ़ाया जा रहा है, जिसको स्थिर बैठना नहीं है, जिसमें रेस्टलेसनेस है, जिसमें sitting intolerance है, जो कंसंट्रेशन की जिसमें कमी है, जिसमें इनअटेंशन है, लेस अटेंटिव बच्चा है, थोड़ा भी कोऑपरेट नहीं करना चाहता है, नीचे वो बैठना नहीं चाहता है, उसको कुर्सी टेबल पर बैठा के और पढ़ाई कराया जा रहा है, उसको डिग्री दिलवाया जा रहा है। तो वो बच्चे में और दो तीन साल उसका वेस्ट होगा कि नहीं? आप भरोसा करके तो टॉप टॉप लोगों को पकड़ लेते हैं। और वो पाँच मिनट देख के उनको उनको खुद ही नहीं समझ में आ रहा है कि वो कर क्या रहे हैं। ईमानदारी से अगर कुछ लोग बुरे, मेरी बातें बहुत सारे लोगों को बुरी भी लग सकती हैं, लेकिन ईमानदारी से हर कोई अपना एनालिसिस करे कि वो जो काम कर रहा है, क्या वो मतलब कि ऐसा काम कर रहा है कि जिससे उसको सोच के सुकून मिले कि हम कुछ अच्छा कर रहे हैं। नाइन्टी परसेंट लोग अगर ऐसा सोचे तो उनको लगेगा कि नहीं, वो ऐसा काम नहीं कर रहा कि उनको अपने आप में सुकून मिले। मेरे से कोई पूछेगा कि आप ऐसा काम कर रहे हैं कि आपको रात को अगर सोच के बारे में सोचे तो थोड़ा सा अच्छा लगे कि हाँ समाज के लिए कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, तो हम भी हैं कि फिफ्टी सिक्सटी परसेंट वो ऐसा कर रहे हैं। कुछ केसेस में नहीं कर पा रहे हैं, किसी ना किसी वजह से प्रॉब्लम होती है। कहीं कहीं कम्युनिकेशन गैप होता है, लोग कुछ अलग दिमाग में रख लेते हैं। जैसे एक चर्चा किया था पिछले वीडियो में मैंने, एक लेडी हैं, वो सिंगल पेरेंट हैं, मतलब उनके हस्बैंड शायद छोड़ चुके हैं, सेपरेटेड हैं उन लोग, बच्चे को प्रॉब्लम है, उन्होंने बोला कि हमको जुड़ना है, वो तीन चार पाँच महीने से बोल रही थी, ना ही आ रही थी। एक बार वो सेशन में आई भी, उसके बाद बोला कि यार असेसमेंट के सेशन के लिए, उसके बाद से उनका कोई जवाब नहीं आया। अभी यूट्यूब पे वो आके कमेंट करती हैं कि मतलब कि गरीब का कोई नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, लेकिन क्या है कि वो दो ढाई बजे के टाइम में जनरली कमेंट करती हैं, जब सुबह देखा जाता है उस पर बोला जाएगा कि आप एक बार कॉल करके बात कीजिएगा, उसके बाद उनका कोई रिप्लाई नहीं आता, लास्ट में कमेंट हटाना पड़ता है क्योंकि वो गलत चीज़ कर रही हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो लेकिन फिर भी किसी न किसी वजह से कम्युनिकेशन गैप हुआ जिसकी वजह से वो सेटिस्फाइड नहीं है, तो ये हमारी गलती है, हम एक्सेप्ट करते हैं, हम हर गलती अपनी एक्सेप्ट करते हैं, हमारी तरफ से जो चीज़ हो रही है उसको सुधारने का हर संभव प्रयास भी हम करेंगे। ये नहीं कि हम गलत नहीं हैं आप गलत हैं, ऐसा नहीं कह रहे हैं, उसको सुधारने का हम प्रयास करेंगे, तभी हमारा mission autism free India successful होगा। अच्छा हाँ, autism फ्री इंडिया की अगर बात करते हैं तो एक ये हमको आया, हमको बताया गया हमारी टीम की तरफ से कि किसी का मैसेज आया था यूएई से, कोई लेडी थी, वो कह रही हैं कि मतलब कि हम पाकिस्तान से हैं, यूएई में रह रहे हैं, तो सर आप हमारी हेल्प करेंगे कि नहीं करेंगे? तो हमने बोला कि आप मतलब इधर से जवाब दिया गया कि मतलब आप ह्यूमन बीइंग हैं ना, इंसान हैं ना, तो पाकिस्तान से हैं कि नेपाल से हैं कि भूटान से हैं कि अफ़गानिस्तान से हैं, उससे क्या प्रॉब्लम है? आप इंसान हैं, हम अब इंसानियत के लिए काम कर रहे हैं, तो मुल्क अलग अलग होने से क्या मतलब है, वो बांटा हुआ थोड़ी है। तो मिशन autism फ्री, उन्होंने फिर कहा कि नहीं आप मिशन autism फ्री इंडिया के बारे में ये करते हैं। तो autism फ्री इंडिया की बात करते हैं तो हम जहाँ पे हैं, जहाँ के लिए कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, वहाँ तो वहीं की बात हम करेंगे ना। हम पूरी दुनिया के बारे में अभी बात नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम तो अभी सिर्फ एक जगह में जहाँ पे हम हैं, अपने बिहार में, अपने पटना में, यहाँ अभी सीमित हैं। बाहर के हर जगह से लोग हमको मैसेज करते हैं कि कॉल करते हैं कि सर आप हमारे यहाँ आ जाइए। एक मैडम है ऑस्ट्रेलिया से जुड़ी हुई थी यही जनवरी फरवरी के टाइम में, तो वो बोल रही थी कि आप यहाँ ऑस्ट्रेलिया में आ जाइए। कोई लोग बोलते हैं कि जैसे बंगाल वाले बोलते हैं कि यहाँ आ जाइए, कोई मुंबई वाले बोलते हैं, पुणे वाले बोलते हैं कि यहाँ आ जाइए। तो ये सब चीज़ आप लोगों का ये है, हम समझ सकते हैं। आप लोग का ये है कि आप लोग इतना मेरे बारे में सोचते हैं, सकारात्मक आपका सुझाव है, सबका सुझाव एक्सेप्टेड है। लेकिन क्या है ना कि हम जिस चीज़ के बारे में अवेयरनेस फैला रहे हैं और उसी को हम क्या करें कि उसका मतलब कि एक तरह से वो उस नियम का उल्लंघन करें, ये सही नहीं। कैसे नियम का उल्लंघन होगा? हम कहते हैं कि जिनके नाम पे सेंटर होता है वो जनरली अपने नाम पे खोल दिए, रख दिए किसी और को, जिनको कम पेमेंट देना पड़े, बस ऐसे ही हैं, सर्टिफिकेट डिप्लोमा होल्डर लोगों को रख लिया, बस वो जो सिलेक्टेड चीज़ें हैं वही करते हैं, उतना ही जानते हैं, इसलिए प्रोग्रेस नहीं होती। तो हम भी अगर यही करने लगें, कहीं सेंटर खोल दें, हम वहाँ अवेलेबल होने, क्योंकि एक शरीर कहाँ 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 ये करेगा, तो उन सब जगहों में किसी और को रखना पड़ेगा। रिसोर्सेज की कमी। अब क्या है कि बड़े लेवल पे अगर रखेंगे बड़े बड़े एक्सपर्ट्स को, उनको पेमेंट उस हिसाब से देना पड़ेगा। नए जगह में पूरा सपोर्ट चाहने के लिए बहुत तरह की चीज़ें करनी पड़ती है, बहुत तरह का खर्च होता है। तब क्या होता है कि सारा कॉस्ट जुटेगा आप लोगों के लिए। तब यही जो थेरेपी चार्ज हमारे यहाँ आठ हज़ार रुपया बीस सेशन का हम लोग लेते हैं, आपके यहाँ हम आएंगे तो हो सकता है कि अठारह से बीस हज़ार रुपया हो जाए वही सेशन का, मतलब एक हज़ार रुपया पर सेशन आपका हो जाए। तो सब लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। और हम चाहते हैं कि ये autism वाले बच्चों के लिए अफोर्डेबल ट्रीटमेंट प्लान लेके आएँ कि हर कोई अफोर्ड कर सके और उनका बच्चा ठीक हो। सबका अधिकार है उनका बच्चा ठीक होना चाहिए, इसलिए autism फ्री इंडिया की हम बात करते हैं। और अभी यहीं से हम ऑपरेट कर रहे हैं, धीरे धीरे देखा जाएगा आगे क्या होगा, कैसे होगा। आप लोगों का सहयोग रहेगा तो सब कुछ किया जाएगा। और जो लोग बाहर विदेशी लोग हैं, जो फॉरेन कंट्रीज से हैं, वो लोग भी जो हमारे साथ जुड़ते हैं, तो ऐसा कुछ भी दिमाग में ना रखें कि हम सिर्फ इंडिया के लोगों का ये करते हैं। दस से बारह कंट्री से लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जिनको जैसा सहयोग चाहिए होता है हम देते हैं। कुछ लोगों की ये कंप्लेंट रहती है कि हमारा कॉल रिसीव नहीं किया जाता, तो व्हाट्सएप पे आप कॉल या मैसेज करेंगे तो उतना ये नहीं होता है। जिस टाइम में आप व्हाट्सएप पे कॉल कर रहे हैं, हो सकता है उस टाइम में वॉइस कॉल में हम बिजी भी हों तो नहीं देखा जाता, व्हाट्सएप कॉल नहीं, बाद में ध्यान में भी नहीं आता। तो आप लोग या तो कॉल कर लें, अगर फॉरेन कंट्री से हैं कॉल नहीं कर सकते हैं, रोमिंग की बात है या फिर जो भी बात है, तो आप मैसेज में बात करें।
वो ज़्यादा अच्छा होगा, वहाँ आपको सारी चीज़ें समझाई जाएंगी, सारा प्रोसेस समझाया जाएगा। देखिए, mission autism free India success तभी होगा जब सारे लोगों का सहयोग होगा। हमने autismawareness पे बात की, पेरेंट्स के मेंटल हेल्थ पे बात की, इसको सुधारना जरूरी है। पेरेंट्स का हेल्दी होना सबसे ज़रूरी है। आप हेल्दी रहेंगे, आपका बच्चा हेल्दी होगा, उसको हम ठीक करेंगे गारंटीड के साथ। इन्हीं सब बातों के साथ इस टॉपिक को क्लोज करेंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक में। धन्यवाद।